और नेक्स्ट टॉपिक है ए एम जी एम और एच एम में relation, relation between A M G M H M. तो सर इसमें अपन क्या करने वाले हैं और क्या-क्या रिलेशन होने वाले हैं?
यस सर, मतलब हमें यहाँ रिलेशन पढ़ना है। अगर आपको नंबर्स गिवन है आप उनका एम निकालते हैं। जैसे आपको कोई भी दो नंबर दे दिए मैंने, उनका एम आप निकाल सकते हैं, जीएम निकाल सकते हैं और एचएम निकाल सकते हैं।
बिल्कुल हमने सीखा।
तो क्या ये एम जीएम एचएम भी आपस में किसी रिलेशन से कनेक्ट है, वो हमें यहाँ पर देखना है।
बिल्कुल सर आपने सही बोला कि हमें यही चेक करना है बच्चों कि इन तीनों में क्या कोई रिलेशन है, क्या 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 रिलेशन हो सकता है वो चेक करते हैं।
ठीक है, तो
तो फर्स्ट रिलेशन हमारे पास, if A and B are two numbers of same sign, अभी सेम साइन क्यों ये आगे बात करेंगे हम।
अभी हमने दो नंबर कंसीडर किए हैं, ए और बी सेम साइन के।
हम्म,
ये सेम साइन मुझे लगता है सर इसलिए भी हो सकते हैं क्योंकि GM under root A B होता है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो गया तो अंडर रूट ए बी डिफाइन नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर, तो डिफाइन नहीं होगा, वो आयोटा में आ जाएगा।
मुझे लगता है सर शायद आप यही कहना चाह रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल सर। तो हमने सर एक बार पहले इसका अर्थमेटिक मीन निकाला, पता ही है बच्चों आपको, A plus B by two, geometric mean under root A B और
दो नंबर का arithmetic mean A plus B by two होगा, under root A B होगा और harmonic mean two A B upon A plus B होगा।
plus B
हमें मुझे लगता है रिलेशन फाइंड करना है A M G M H M, मतलब हमें relation capital A capital G capital H में फाइंड करना है।
M G मतलब A बिल्कुल।
तो मुझे लगता है ए और बी को एलिमिनेट करना पड़ेगा।
तो सर जैसे अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, मान लो सर हमने ए इंटू एच करा सपोज, अभी हमें पता नहीं क्या होने वाला है, पर एक बार हम करके देखते हैं।
हाँ हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है सर ये पता चल रहा है आपको क्योंकि ए प्लस बी से ए प्लस बी कैंसिल हो रहा है।
हाँ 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 बी कट जाएगा बिल्कुल। ये ए तो ऐसे लिख दिया और एच हमें पता ही है two A B upon A plus B, तो ये कट गया ए प्लस बी से ए प्लस बी, टू से कट गया, तो ये ए बी आ गया।
हाँ, two A B upon टू से ये टू कैंसिल हो गया।
लेकिन सर ए बी है क्या, हमें तो
ए बी को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है सर ए जी का value under root A B है, तो मुझे लगता है ये ए बी जो है ये जी स्क्वायर बन जाएगा शायद,
बिल्कुल बिल्कुल सर, तो ये जो ए एच आ गया ये सर ने बिल्कुल सही कहा। और एक अच्छी बात है कि आपके पास ए जी एच में रिलेशन निकालना था।
G square equal to A H.
अब सर इसमें एक इंपॉर्टेंट बात भी है,
मतलब मुझे एक बात समझ आई सर, मैं ऐसा समझता हूं बी स्क्वायर बराबर ए सी, मतलब ए बी सी जीपी में है, जिसका स्क्वायर हो रहा है वो मिडिल टर्म है, बाकी फर्स्ट और थर्ड आप किसी को भी ले सकते हैं।
बिल्कुल जीपी में है, बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल सर,
तो यहां हो रहा है G square equal to A H, मतलब ये एक जीपी है जिसका मिडिल टर्म जी है और फर्स्ट और थर्ड ये है।
square ए जी एच
मैं ऐसा बोल सकता हूं A G H are in GP.
G H G, बिल्कुल
मतलब अपनी बात को अगर अपन कंक्लूड करें तो ये हुआ कि if we are taking A M G M H M of two positive numbers A and B, A G H, आपके दो नंबर थे, ए एम लिया, जी एम लिया, एच एम लिया, तो ये A M G M H M itself makes a जीपी।
जी एम लिया और एच एम, जी पी और जी स्क्वायर इक्वल टू है।
तो ये ए इंटू एच किया तो एच बराबर ए बी आ गया, जी स्क्वायर बराबर ए एच आ गया।
हाँ सर, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि it is applicable for two numbers only.
यस सर। sir ये बिल्कुल सही बात बोली आपने, टू नंबर्स, क्योंकि आपने जो डेरिवेशन किया है, जो आपने प्रूव किया है, वो दो नंबर को लेकर ही प्रूव किया है।
बिल्कुल बिल्कुल,
अगर आप तीन नंबर एबीसी के लिए प्रूव कर देते तो मैं बोल देता ये तीन के लिए भी वैलिड है, लेकिन
हाँ। तो सर अगर मैं तीन के लिए लिखना चाहूं, मान लो G square equal to H, और अगर मैं ए बी सी तीन नंबर ले लूं तो सर, सर इसका जी लिख रहा हूं सर सबसे पहले, ए बी सी की बार वन बाई थ्री और पूरे का G square equal to H लिख रहा हूं मैं बच्चों, है ना सर?
सर मुझे ऐसा लगता है कि आप एम निकालेंगे इसका तो A plus, यस सर, yes,
तो ये जी है अपने पास तीन नंबर का, इसका स्क्वायर करा इक्वल टू ए की बात करेंगे तो बाई थ्री होगा, और एच की बात करेंगे तो sir
yes sir, A H, तो A plus B plus C by three होगा सर, तो three upon one upon A plus one upon B plus one upon C होगा।
one upon A plus one upon B sir plus sir क्या ये रिलेशन सही होगा क्या सर?
मुझे लगता है सॉल्व करके अगर मैं देखना चाहूं तो थ्री से थ्री तो कैंसिल हो गया है, मुझे लगता है ये रिलेशन वैलिड नहीं होगा।
बिल्कुल नहीं होगा सर, नहीं होगा बिल्कुल।
या आप कोई भी, आपको एबीसी अगर मुश्किल लगते हैं तो मुझे लगता है सर तीन नंबर ले लो ना, क्या फर्क पड़ रहा है, तीन नंबर ऐसे ले लो जिनका क्यू।
नंबर ले लो, हाँ बिल्कुल। लेकिन सर ये रिलेशन कभी-कभी वैलिड भी हो जाता है सर, तभी होगा जब A B C R N G P अगर है, तो ये रिलेशन वैलिड, बिल्कुल
सर ये रिलेशन वैलिड होगा केवल E ABC are in GP. अगर एबीसी जीपी में है तो ये रिलेशन वैलिड हो जाएगा। मतलब मैं ऐसा कंक्लूड करूं अपनी बात को कि G square equal to A H valid for all two numbers, कोई भी दो नंबर हैं तो वैलिड होगा, बस वो सेम साइन के लिए होने चाहिए, और मोर नंबर्स के लिए ये रिलेशन वैलिड तभी होगा जब वो नंबर्स जो आपको दे रखे हैं वो जीपी में होने चाहिए।
बिल्कुल हाँ, तभी होगा जब नंबर वो जीपी में हो। लेकिन अभी अगर सर अगर कुछ पता ही नहीं है कि एपी में, जीपी में या किसी में, तो ये वैलिड नहीं है।
तो आप नहीं बोल सकते ये वैलिड नहीं है, आप नंबर रख के देख लीजिए, कोई भी ये वैलिड नहीं आएगा, मतलब ये इक्वल नहीं आएगा।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, ध्यान रखना। G square equal to H is valid for applicable for only two numbers, for more than two numbers this this valid if numbers are in GP.
This will be valid if GP.
बिल्कुल सही,
आप चाहें तो नंबर लेके देख लीजिए वन टू फोर, फिर ये मुझे लगता है तीन नंबर के लिए भी वैलिड हो जाएगा।
बिल्कुल सही सर,
ए और बी दो रियल पॉजिटिव नंबर हैं, इनका अर्थमेटिक मीन हमने निकाला कैपिटल ए, इनका ज्योमेट्रिक मीन निकाला जी और इनका हार्मोनिक मीन निकाला एच।
बिल्कुल सही।
तो arithmetic mean always greater than geometric mean, always greater than harmonic mean, but they may be equals.
harmonic में
तो आप ये तो जानते ही हो इक्वल कब होता है, ये अपन बता चुके हैं पहले, लेकिन फिर भी आप इसको ए बी से भी प्रूव कर सकते हैं,
ये, हाँ बिल्कुल, अभी आगे भी देखेंगे हम बिल्कुल। हम तो इसका मतलब सबसे पहला काम हमने ए माइनस जी निकाला। ए माइनस जी मतलब A plus B by two minus under root A B.
under root A B, बिल्कुल सही बात है सर,
LCM लेते हैं सर इसका, तो two under root A B. Sir ये किसी का परफेक्ट स्क्वायर लग रहा है,
बिल्कुल सर। मुझे लग रहा है सर ये टू ए बी को मैं लिख सकता हूं two under root A under root B, और ये जो ए है इसे मैं लिख सकता हूं रूट ए का होल स्क्वायर, और इसे मैं लिख सकता हूं रूट बी का होल स्क्वायर।
under root B, हाँ इसके अंडर रूट ए का और plus whole A minus under root B का, बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे ये under root A minus under root B का होल स्क्वायर नजर आ गया है, शायद आपको भी नजर आ गया होगा।
तो जैसे ही ए माइनस जी निकाला बच्चों, ये टर्म आई। अब ये टर्म तो अभी मैं मान लेता हूं कि पॉजिटिव है, अभी जीरो भी हो सकती है, है ना, बिल्कुल positive equal to zero.
बिल्कुल सर, ये हमेशा पॉजिटिव होगी। We know x square is always greater than zero but may be equal to zero when x is equals to zero.
अभी हम नॉन जीरो की बात नहीं कर, अभी हम जीरो की बात नहीं कर रहे हैं, वो भी लेंगे, पर ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो हमेशा मैंने मान लिया पॉजिटिव है, टू पॉजिटिव है, इसका मतलब ए माइनस जी जो आ गया वो ग्रेटर देन जीरो है।
Positive ही होगा।
लेकिन सर यहाँ इक्वल टू जीरो कब हो सकता है?
इक्वल टू जीरो होगा जब ये इटसेल्फ जीरो हो जाए, मतलब अंडर रूट ए बराबर अंडर रूट बी हो जाए, मतलब ए बराबर बी हो जाए,
तो इसका मतलब अंडर रूट ए मतलब ए बराबर, तो सर अगर जैसे ही ए बराबर बी हो गया तो इसका मतलब ए बराबर बी हो गया तो ये ए माइनस जी जीरो हो जाएगा।
मतलब ए और जी बराबर हो जाएंगे।
हाँ, तो ए और तो इसका मतलब ये हुआ सर कि अर्थमेटिक मीन हमेशा ही greater than equal to geometric mean आएगा।
इक्वल टू उस केस में होगा जब वो टू टू होंगे, मतलब नंबर सेम होंगे, ये आप बता चुके हो बिल्कुल।
हाँ इक्वल है सर, और आपको यहां से दिख भी रहा है सर, अगर ए और बी इक्वल हो जाएं हाँ जी, और यहां से भी प्रूव हो गया।
तो ए माइनस जी बराबर जीरो मतलब ए बराबर जी हो जाएगा।
तो इसका मतलब सर जब भी हमें ये मैक्सिमम मिनिमा की बात करेगा या ग्रेटर ये मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू की बात करेगा और पॉजिटिव रियल नंबर की बात करेगा तो हम ये एम जी एम की बात करेंगे। सर अब इसका क्या रोल है कि पॉजिटिव रियल नंबर क्यों होना चाहिए सर?
ये पॉजिटिव रियल नंबर इसलिए होना चाहिए क्योंकि कभी-कभी गड़बड़ हो जाएगी सर, जीएम डिफाइन ही नहीं होगा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव ले लिया आपने तो बात वापस से वही होगी कि जीएम डिफाइन नहीं होगा,
हाँ बिल्कुल। और बच्चों अगर दोनों नेगेटिव भी हो गए तो भी हम ऐसा नहीं करेंगे। आप ये भी सोचो कि अगर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो गया, सर ने बिल्कुल बोला कि ये डिफाइन ही नहीं होगा, तो ये तभी डिफाइन होगा जब नंबर दोनों पॉजिटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव भी नहीं हो सकता, दोनों नेगेटिव भी नहीं हो सकते क्योंकि ये टर्म बिल्कुल हाँ, तो ये डिफाइन तभी होगा बच्चों जब ये ए भी पॉजिटिव है और बी भी पॉजिटिव है।
क्योंकि अंडर रूट अंडर, बिल्कुल सही बात बोली सर आपने, ये डिफाइन नहीं होगा। बी भी पॉजिटिव है,
इसका मतलब ये ध्यान रखना बच्चों कि आर प्लस के लिए वैलिड होता है। तो जैसे क्वेश्चन में आपको आर प्लस दिखे तो समझ लेना A M G M और एच एम का question.
A M G M
Similarly sir G greater than H हम प्रूव कर सकते हैं, एच एच निकालेंगे
प्रूव कर सकते हैं, जी माइनस एच निकालेंगे सर, अगर वो भी greater than equal to zero आ रहा है वो कर सकते हैं अपन इसमें।
बिल्कुल, है ना। आगे करते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास। ये क्वेश्चन ऐसा है sir, if A one A two A three are positive real number, ये देखते हैं बच्चों समझ गए होंगे, then following are
Which of the following are correct. Sir मुझे लगता है इसमें चारों ऑप्शन इंडिविजुअल चेक करने पड़ेंगे, कोई एक प्रोसेस से तो चारों क्वेश्चन नहीं होंगे।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सर बिल्कुल। और सर ये भी समझ में आ रहा होगा बच्चों को कि ये है तो एम जी एम एच एम के क्वेश्चन, क्योंकि आर प्लस है और ये मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल सर। सर मिनिमम मैक्सिमम यहां नंबर्स हैं, इन तीनों नंबर्स का प्रोडक्ट मुझे पता है, आपको पता है, फन आ रहा है,
बिल्कुल बिल्कुल देखते ही समझ में आ रहा है कि वन आ रहा है मल्टीप्लाई, हाँ बिल्कुल।
सम दी पूछ रहा है, प्रोडक्ट मुझे पता है एएमजीएम,
तो ए एम जी एम का क्वेश्चन है। तो सर तीन नंबर एज्यूम कर लेते हैं। सर कौन से तीन नंबर एज्यूम करें, पहले ये ऑप्शन चेक कर रहे हैं बच्चों, कौन से तीन नंबर एज्यूम करें? एक नंबर ये वाला क्योंकि इसके सम की बात कर रहा है,
जिन तीन का प्रोडक्ट पता है वही तीन नंबर लेंगे, तो हमें तीन number A one A two, A one upon A two, A two upon A three, A three upon A
और जिनका सम दे बिल्कुल बिल्कुल ए थ्री और ए थ्री अपॉन बिल्कुल। तो सर फर्स्ट हम ऑप्शन पे आते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास, ये तीन नंबर एज्यूम कर लिए, इनका ए एम जी एम क्यों लगाया आपको सर ने समझा ही दिया है, इनके प्रोडक्ट से कांस्टेंट मिल रहा है, प्रोडक्ट पता है हमें, और आगे सॉल्व कर लेते हैं। A M equal to greater than equal to G M लगा दिया। तीन नंबर का sir A M A one by A two plus A two by A three plus A three by A one divide by three आएगा सर, और ग्रेटर देन इक्वल टू वन आ गया सर, और वन की पावर वन बाई थ्री।
upon three, three होगा। इनका प्रोडक्ट तो मुझे लगता है वन आ गया सर ये, ठीक है सर, तो ये वन की पावर वन बाई थ्री वन, बिल्कुल सर ये तीन से बड़ा होगा, बिल्कुल सही है सर, ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है।
इसको इधर शिफ्ट कर दूं सर मैं, तो ये सर मेरे हिसाब से आंसर आ गया ग्रेटर देन, तो इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही।
सर अब सेकंड ऑप्शन में एक तो सम की बात कर रहे हैं, की बात कर रहे हैं, इसका मतलब सर
और एक रेसिप्रोकल, सम बोले तो एम, रेसिप्रोकल बोले तो एच एम।
एच एम, इसका मतलब सर हंड्रेड परसेंट ए एम और एच एम का क्वेश्चन हो गया सर ये।
बिल्कुल सर सही बात है।
तो सर स्टार्ट करते हैं। सर अब नंबर कौन से लेने?
हाँ सर। सर ये तीन number A one A two A three है, इन्हीं का सम है और इनके रेसिप्रोकल का सम है, तो A M greater than H M.
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और बच्चों यहाँ एक, हाँ ये भी ले सकते हैं सर हम।
सर एक बात बताओ सर, हाँ ये भी ले सकते हैं तो इनके रेसिप्रोकल यही हो जाएँगे सर।
और बच्चों एक बात और आपको बताना चाह रहा हूँ, जब भी आपको ब्रैकेट में दे रखे होते हैं ना, दो ब्रैकेट हो चाहे तीन ब्रैकेट हो चाहे दस ब्रैकेट हो, आप पूरी सीरीज को मत देखा करो, आप किसी भी एक ब्रैकेट पर कंसंट्रेट करो। आपको एक ब्रैकेट को देखते समझ में आ जाएगा कि नंबर कौन से लेने, या तो आप केवल इसको देखो या फिर आप केवल इसको देखो, तो आपको समझ में आ जाएगा कि नंबर कौन से देने हैं।
केवल इसको देखो, बिल्कुल सर,
और ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। तो सेकंड पॉइंट पर आते हैं सर हम। सेकंड पॉइंट पर हमने तीन नंबर ले लिए sir, A M greater than equal to H M लगाना ही है।
A one A two A three, हाँ ये ऑब्वियस सी बात है सर, रामलाल मोहनलाल से बड़ा है, मोहनलाल सोनलाल से बड़ा है, तो रामलाल सोनलाल से भी बड़ा होगा ही होगा, तो ए एम जी एम से बड़ा है, जी एम एच एम से बड़ा है, तो ए एम एच एम से बड़ा होगा ही होगा हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, बिल्कुल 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 हंड्रेड परसेंट। तो हमने बच्चों ये तीन नंबर का एम ले लिया, A one plus A two plus A three by three और इनका एच एम थ्री अपॉन इसका रेसिप्रोकल।
बिल्कुल सर,
अब एक बार इस पूरे को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई,
क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ये पॉजिटिव है और पॉजिटिव होने के केस में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अलाउड है,
पॉजिटिव रियल नंबर, बिल्कुल नहीं तो अगर पता नहीं होता कि ये पॉजिटिव है नेगेटिव है तो नहीं कर सकते, क्योंकि फिर इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो सकता था और नहीं भी।
देन हम नहीं कर सकते सर, चेंज हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है।
तो ये आंसर आ गया सर हमारे पास, ये ग्रेटर देन इक्वल टू नाइन।
नाइन से बड़ा होगा,
तो इसका मतलब सर सेकंड ऑप्शन भी जो है हमारा वो सही, सही हो गया।
ये सही है सर, बिल्कुल सही है। तो सर फिर तो ऑल ऑफ दिस टिक कर ही दो ना, जब दो सही है तो चौथा ही हो गया फिर तो फाइनल आंसर।
<laughs> सर वो बच्चों को सिखाने के लिए एक बार थर्ड ऑप्शन और चेक कर लेते हैं, वैसे तो ये आप भी कर सकते हो।
चेक कर सकते हैं बिल्कुल सर।
सर मेरे हिसाब से ये प्रोडक्ट की बात कर रहा है और सम की बात कर रहा है और रेसिप्रोकल की बात, जी एम एच एम पर जाना।
प्रोडक्ट रेसिप्रोकल के सम जीएमएचएम पर जाना है,
और सर कौन से नंबर एज्यूम कर लूं, कोई भी ब्रैकेट देख लो आप, तो G M greater than H M, एक नंबर ये ले लेता हूं, एक ये, एक ये, और G M greater than H M use कर लेते हैं।
A one A two A three, GM greater than H M,
तो सर हम आते हैं ऑप्शन थर्ड पर, ये तीन नंबर ले लिए, G M greater than H M ही लेना सर अपने को।
yes sir, तो इनका जीएम लगा दिया, एचएम लगा दिया, मल्टीप्लाइड है ये सब।
ए वन ये इन टू है बच्चों, ये A one into A two into A three power one by three, और एच एम पता ही है बच्चों आपको थ्री अपॉन इसका रेसिप्रोकल।
रेसिप्रोकल्स का
अब हमने क्या करा, ये क्यूब कर दिया,
क्यूबिंग किया क्योंकि वहां वन बाई थ्री नहीं था ऑप्शन में, तो क्यूबिंग कर दिया सर,
बिल्कुल तो क्यूब करते हैं यहाँ ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, थ्री का क्यूब और इसका होल क्यूब। अब तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब ये और क्वेश्चन ब्रैकेट वाले की जो हम बात कर रहे थे सर, ये क्वेश्चन ऐसा है, if A one A two A three up to A N positive real number, सबका प्रोडक्ट दे रखा है, ये प्रोडक्ट है, इन्होंने ये कॉमा लगा दिया है, ये प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट जो है इनका वन दे रखा है।
कोई बात नहीं सर,
देन ये जो है one plus A one plus A one square, one plus A two plus A two square, one plus A three plus A three square up to one plus N plus N square is greater than equal to. Sir इसके ऑप्शन अगर नहीं दे रखे होते हैं तो आप लिख दें एक बार, इसके ऑप्शन मैं लिख देता हूँ बच्चों।
yes sir,
इसका पहला एक ऑप्शन है, मान लो ये ऐसा है greater than equal to two to the power N, second option greater than equal to, अच्छा ये तो दे ही रखा है इन्होंने, हम थ्री टू दी पावर, हाँ तो three to the power N, एक ले लेते हैं हम four to the power N, zero भी ले लें, और एक ले लेते हैं सर हम, ये थर्ड ऑप्शन है, एक फोर टू दी पावर एन ले लेते हैं सर।
three to the power N, ये किससे ग्रेटर है, three to the power N, zero,
अब सर स्टार्ट करें हम इस क्वेश्चन को। सर क्या बोलना चाह रहे हैं इस पर एक बार क्वेश्चन समझाएं कि है क्या, बच्चों को कैसे पता पड़ेगा किसका क्वेश्चन और स्टार्ट कैसे करेंगे।
स्टार्ट कैसे करेंगे, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर।
बिल्कुल सर,
ये स्टूडेंट से तभी होगा जब उसने एक बार पहले किया हुआ होगा, मुझे लगता है सर।
क्या होगा, बिल्कुल। और ये बच्चों तभी होगा, ये समझना आप कि जैसे ये जो नंबर है वो पॉजिटिव रियल नंबर, इन सबका प्रोडक्ट दे रखा है, मतलब 100% क्वेश्चन जीएम का है, आर प्लस की बात कर रहा है, क्वेश्चन जीएम का है, प्रोडक्ट की बात कर रहा है एमजीएम का, और सम की बात कर रहा है।
रियल प्रोडक्ट गिवन है,
आप इस ब्रैकेट को देखोगे सम की बात कर रहा है, इस ब्रैकेट को देखोगे सम की बात कर रहा है, मतलब एएमजीएम का क्वेश्चन हो गया ये। अब मैंने आपको पहले भी बताया था सर, जब बहुत सारे ब्रैकेट होते हैं हाँ, तो हमें सारे ब्रैकेट देखने नहीं, कोई भी एक ब्रैकेट पकड़ लो, आपकी जो मर्जी है वो ब्रैकेट पकड़ लो।
सिंगल सिंगल ब्रैकेट पे फोकस करना है। यस सर, फर्स्ट ब्रैकेट पर फोकस करें, यहां तीन नंबर दिख रहे हैं, one A one A one square, और इनका सम पूछा है तो मुझे लगता है इन तीनों में एम जी एम लगा देना चाहिए सर आपको।
तो सर हम ये वाला ब्रैकेट पकड़ लेते हैं, तीन नंबर दे, बिल्कुल बिल्कुल। तो सर हमने ये तीन नंबर लिए और यही क्यों लिए समझ में आ गया होगा बच्चों, इन तीनों के एडिशन की बात कर रहा है, प्रोडक्ट पर हम बाद में जाएंगे, अभी हम एक ब्रैकेट पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। एम जी एम लगेगा लगेगा, तीन नंबर का M one plus A one plus A one square divide by three, one into A one into A one square की पावर वन बाई, तो सर ये ए वन क्यूब हो गया।
GM
इस कैसे,
क्यूब से क्यूब कैंसिल हो जाएगा, क्यूब रूट, तो ये थ्री ए वन आ गया।
तो इसका मतलब सर एक तो ये टर्म मिल गया कि ये जो ब्रैकेट है, ये वाला जो ब्रैकेट है ये हमेशा थ्री ए वन से बड़ा है।
यस बड़ा रहेगा सर, बिल्कुल आप बोल सकते हो थ्री ए टू से बड़ा रहेगा क्योंकि आपने ए वन को ए टू किया है, नो चेंज,
तो सिमिलरली सर ये वाला ब्रैकेट किससे बढ़ाएगा? बिल्कुल बिल्कुल। तो सिमिलरली ये जो ब्रैकेट है वो थ्री ए थ्री से बढ़ाएगा और लास्ट वाला ब्रैकेट जो है थ्री एन से बढ़ाएगा।
थ्री ए एन से ग्रेटर आएगा।
सर अब हम इसके बाद क्या करें?
सर आपको इन सब का प्रोडक्ट करना है इधर शायद, तो मुझे लगता है इन सबको आपस में मल्टीप्लाई कर देना चाहिए।
बिल्कुल मल्टीप्लाई कर दें, और ये वाला ब्रैकेट भी है सर इधर, इसमें ये वाली क्वांटिटी भी है, हाँ?
यस सर,
तो ये सारे ब्रैकेट को बच्चों हम मल्टीप्लाई कर देते हैं।
तो क्वेश्चन का लेफ्ट साइड बन गया है आपका।
बिल्कुल, तो ये क्वेश्चन ऐसा हो गया कि आपने सबको मल्टीप्लाई कर दिया। सर इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड और बता दें क्या आएगा।
तो ये three A one, three A two, three A three, three N multiply करेंगे, three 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 N times आएगा क्योंकि वन से एन तक गए हैं आप, तो थ्री की पावर एन और A one A two A three.
बिल्कुल बिल्कुल
Sign change इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि सारी क्वांटिटी पॉजिटिव है, एक भी नेगेटिव होती या दो नेगेटिव होती तो फिर हमें देखना पड़ेगा कि क्या होगा।
हाँ बिल्कुल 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 सही बोला सर आपने। तो ये जो भी नंबर है वो सब जो आएगा वो इससे तो बड़ा ही आएगा, और इसका सर प्रोडक्ट दे रखा था, ये प्रोडक्ट वन था बच्चों हमारे पास वन, तो आंसर क्या आ गया sir, greater than equal to three to the power
ये आ गया, हाँ दे रखा था वन, बिल्कुल सर दिया हुआ था वन, ये गिवन है क्वेश्चन में, ये वन गिवन है, एन से बड़ा होगा।
ये क्वेश्चन ऐसा है, if A B C belongs to positive real number and A plus B plus C is equal to 18, then find the maximum value of square b cube c to the power 4।
Then find the maximum value of a square b cube c power 4.
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
सर अगर ये ना देकर मुझे ना ये दिया होता ना a into b into c, तो मैं कर चुका होता अब तक, क्योंकि तीन नंबर का सम मुझे पता है और उन्हीं का प्रोडक्ट पूछा है, तो एम जी लगा देता।
<laughs> हाँ, ए एम जी एम कर देता, पर बच्चा अटक जाएगा सर, क्योंकि उसको तो ये तो समझ में आ गया होगा बच्चों को कि बच्चा इंटेलिजेंट तो होगा, वो तो समझ में आ गया होगा कि सर हमारे पास जो है वो तो आर प्लस है, मतलब ए एम जी एम का क्वेश्चन है, सम की बात कर रहा है हंड्रेड परसेंट ए एम है, प्रोडक्ट की बात कर रहा है हंड्रेड परसेंट जी एम है, लेकिन सर
ठीक है सर, अब मुझे लगता है सर अब मुझे यहां पर इस क्वेश्चन को देखकर ऐसे नंबर सोचने पड़ेंगे जिनका सम करने पर तो a plus B plus C ही आए।
हाँ
और प्रोडक्ट किया है तो जनरली स्टूडेंट के दिमाग में आता है सर क्यों ना मैं नंबर ले लूं A square B cube C की पावर फोर।
हाँ। एक मिनट एक मिनट। हाँ।
मैं बोलता हूं ले ले भाई A square B cube C की पावर फोर।
बिल्कुल ले लो।
सर मुझे इन्हीं का तो प्रोडक्ट चाहिए, मैं इन्हीं का जीएम ले दूंगा, ले ले भाई मैं भी ले दे रहा हूं तेरे कहे मुताबिक, तो ये बाई थ्री हो गया।
लेकिन लेकिन सर सम ये चाहिए सर।
लेकिन क्या इसका सम पता है? नहीं पता है।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं।
मतलब हमें ऐसे नंबर सोचने पड़ेंगे जिनको प्रोडक्ट करने पर तो ये आए और सम करने पर ये आए।
बिल्कुल।
तो ठीक है ना सर, आप नंबर ये ले लो A A B B B C C C C C C.
बिल्कुल।
जब आप इनका एम लेंगे तो two A plus three B plus four C आएगा और आपको two A plus three B plus four C का वैल्यू पता नहीं है।
तो टू ए हो गया। लेकिन हम नहीं
इसका मतलब आप ये भी नहीं ले सकते हैं और ये भी नहीं ले सकते हैं।
बिल्कुल।
तो क्या करें सर, ऐसा क्या सोचें,
सर ऐसा नंबर लेंगे बच्चों जिनका सम करने पर तो यही आए क्योंकि यही दे रखा है, लेकिन प्रोडक्ट करने पर ये तो आ जाए, हो सकता है कांस्टेंट एक्स्ट्रा आ जाए, कांस्टेंट से उसकी, हाँ कांस्टेंट से सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन प्रोडक्ट में ये चाहिए मुझे, सम तो इसके अलावा कुछ और हिलना ही नहीं चाहिए, लेकिन प्रोडक्ट से ये और इसके साथ कुछ कांस्टेंट हो सकता है।
मतलब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कांस्टेंट तो सर कॉमन आ जाएगा ना बाद में। तो सर हो गया ना, आप नंबर ले लो सर ए बाई फोर और थ्री ए बाई फोर, इन दोनों का सम करोगे तो ये आएगा आपके पास।
बिल्कुल सर, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है सर।
प्रोडक्ट भी थ्री ए स्क्वायर दे रहा है, कांस्टेंट आपने बोला कांस्टेंट अलाउ है तो
हाँ लेकिन सर इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर एम जी एम पर ये नंबर ले लेंगे तो वहां वो इक्वल भी तो होने चाहिए सर।
समझ में आ गई बात आपको, क्लियर है?
ये बच्चों ए बाई फोर और थ्री ए बाई फोर इक्वल आएगा क्या?
ए बाई फोर और थ्री ए बाई फोर का सम तो ए आ जाएगा, लेकिन प्रोडक्ट पे ए स्क्वायर भी मिलेगा।
हाँ
लेकिन सोचिए जब आप इक्वलिटी को होल्ड कराएंगे तो क्या ए बाई फोर बराबर थ्री ए बाई फोर क्या किसी वैल्यू के लिए बराबर हो सकते हैं?
हाँ नहीं तो सर ऐसा कर दें, जीरो तो है ही नहीं।
नो। जीरो पर ये दोनों बराबर हो सकते हैं, लेकिन जीरो लेना नहीं है, इसका मतलब ये नहीं लेना है।
बिल्कुल ए बाई टू सर हम इसको आधा आधा कर दें क्या सर कि A by two A by two तो बराबर आएगा
मतलब sir A by two A by two हमेशा बराबर आएगा और A by two A by two का सम भी ए आएगा और A by two A by two का प्रोडक्ट भी ए स्क्वायर मिल जाएगा, कांस्टेंट मिल जाए तो मिल जाए।
और मिल जाएगा। इसका मतलब सर हमें यह समझ में आ रहा है कि ये जो नंबर है इसके कितने पार्ट करने पड़ेंगे, है ना।
इसको दो पार्ट करने हैं क्योंकि सम करने पर ए आ रहा है,
तो सर सिमिलरली इसके कितने पार्ट करूंगा मैं?
तीन पार्ट करने हैं, बी के तीन इक्वल पार्ट करने हैं, B by three B by three B by three.
तीन पार्ट, इक्वल पार्ट करने। और सर सी के कितने पार्ट कर दूं मैं सर?
चार पार्ट करने हैं तो C by four C by four C by four equal part करने हैं।
चार part. तो बिल्कुल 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 आपको समझ में आ गया होगा।
और इक्वल क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इक्वलिटी होल्ड करानी पड़ेगी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू
बिल्कुल। तो सर बच्चों को ये समझ में आ गया होगा कि ये जो क्वांटिटी है हमें ऐसे नंबर लेने जिनका सम ये आ जाए, प्रोडक्ट से ये मिले, साथ में कुछ कांस्टेंट हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ए स्क्वायर चाहिए। ए स्क्वायर तो तभी आएगा जब इसके दो पार्ट करूंगा, ये बी क्यूब तभी आएगा जब इसके तीन पार्ट करेंगे, और सी पावर फोर तभी आएगा जब इसके, हाँ बिल्कुल
जब दो बार लेंगे। और इक्वल पार्ट क्यों करेंगे उसका रीजन हम दे चुके हैं, क्योंकि मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू के लिए हम इनइक्वलिटी की जगह इक्वलिटी को कंसीडर करते हैं और वो केवल तभी होता है इक्वल होना चाहिए।
बिल्कुल जब नंबर इक्वल हो तो स्टार्ट करते हैं सर। अब तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन खत्म।
अब आप इनका एम जीएम ले लीजिए, जैसे ही आप इनका एम लेंगे मुझे लगता है सम में ये मिलेगा और जीएम में प्रोडक्ट में वो मिलेगा।
हाँ बिल्कुल। तो सर नंबर कितने हो गए? One two three four five six seven eight nine number हो गए। तो इनका एम ले लेते हैं, इनको सबको ऐड कर डिवाइड बाय नाइन और प्रोडक्ट करेंगे तो सर टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर फोर और पूरे की पावर वन बाय नाइन।
बाई नाइन फोर की पावर फोर आ गया। बिल्कुल सर, ये A plus B plus C बन गया है, इसका वैल्यू आपको पता है 18, तो 18 बाई टू नाइन टू आएगा यहाँ पर।
और सर ये तो मेरे ख्याल से एट एट नाइन टू तो ये हो गया एटीन।
तो अगली स्टेप हो गया ये A plus B plus C eighteen by two हो गया।
हाँ सर इन्होंने ये जो नाइन पावर है बच्चों वो इधर शिफ्ट कर दिया वन बाय नाइन,
इधर से उधर पावर जाती है तो रेसिप्रोकेट हो जाती है।
तो ये हो गया टू की पावर नाइन और ये टर्म तो आ ही गया, मल्टीप्लाई कर दिया तो टू की पावर नाइनटीन और ये इससे छोटा है। इसका मतलब सर ये जो क्वांटिटी है, हाँ ये शायद मेरे ख्याल से नेक्स्ट स्टेप में इन्होंने लिखा होगा, नेक्स्ट स्टेप में ये जो क्वांटिटी है ये इस क्वांटिटी से तो हमेशा कम आ रही है,
सर इसको उल्टा करके लिखो, उसको उधर लिखो, इसको इधर लिखो, तो ज्यादा अच्छे से फील दे पाएगा सर। ये इससे कम है, इससे ऊपर नहीं जाना है, मतलब ये हाईएस्ट है, मतलब ये मैक्सिमम वैल्यू है।
इससे कम, हाँ, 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 और इससे कम तो कितनी भी कम हो सकती है, लेकिन ये मैक्सिमम वैल्यू है या मिनिमम है बच्चों? ये मैक्सिमम है, क्योंकि इससे तो कम ही है, ये तो मैक्सिमम वैल्यू आ गई सर हमारे पास टू पावर थ्री, और ये इन्होंने लिखा है, यहाँ हटा देते हैं, ये इन्होंने लिखा है बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा, सिंपल सी बात है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखने को मिला है आपको।
सर मैं अब आपसे यहाँ पर एक बात पूछना चाहता हूँ उस क्वेश्चन में कि आपने ये मैक्सिमम वैल्यू बता दी, ये हो गई, फिर मैं पूछूँ for what value of ABC this maximum value occurs,
बिल्कुल, तो सर इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ये है, बहुत अच्छी बात बोली है सर ने, ये बहुत कॉन्सेप्चुअल बात है बच्चों। ये मिनिमम मैक्सिमम तब आएगा जब जिस नंबर के बीच में एम जी एम लगाना है वो हंड्रेड परसेंट इक्वल होने चाहिए, और अगर ये इक्वल होने चाहिए मतलब ये तीनों इक्वल होंगे सर, और तीनों इक्वल होंगे तो सर ऐसा लिख सकता हूँ कि एक को के मान लो,
वो बराबर होने चाहिए। सर तीनों नंबर को आप के मान लोगे तो मुझे लगता है इनका रेशियो आप निकाल पाओगे।
तो सर ए की वैल्यू आ गई हमारे पास टू के, और बी की वैल्यू आ गई थ्री के, और सी की वैल्यू आ गई फोर के,
यस सर, सी की वैल्यू आ गई फोर के, और A plus B plus C का सम आपको 18 पता है तो आपको के पता चल जाएगा और के रखते ही वो नंबर्स पता चल जाएंगे।
तो के बिल्कुल। तो सर मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या कि ये मैक्सिमम तब आएगा जब एबीसी एपी में होंगे, एपी में होंगे,
ABC two K three K four K, yes sir, ABC AP में बिल्कुल टू के थ्री के फोर के एपी में, टू थ्री फोर एपी में है, किसी से मल्टीप्लाई करो एपी होगी।
है तो इस तो ऐसा बच्चों, हाँ, हाँ। तो बच्चों ध्यान रखना, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसा बोल देगा वो इट इज मैक्सिमम, अभी तो बोला है मैक्सिमम वैल्यू, पर क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है it is maximum then A B C R N, तो ये ऐसा भी हो सकता है।
When which progression
और बाकी के की वैल्यू आपने को सर ने बता ही दिया
sir five K और चार तीन सात दो नाइन के बराबर एटीन, के बराबर दो, ए बराबर चार छह और आठ, मतलब एबीसी की वैल्यू फोर सिक्स एट डालोगे तो आपको इसकी मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगी।
नाइन के टू, बिल्कुल बस मिल जाए। तो सर ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से सीखने को मिला, और ये सब बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे को अपने हाथ से कर लेना चाहिए इस क्वेश्चन।
बिल्कुल
चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो मेरे ख्याल से इन्होंने यही बोला है, it is possible when A by two B by three equal to.
Yes sir, यस।
तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन और लेते हैं, इसी टाइप का क्वेश्चन है हमारे पास। If P Q R belongs to positive real number and P square Q cube R to the power five is maximum, sir बोल दिया इन्होंने maximum, and two P plus four Q plus three R equal to ten, then Q is equal to, अब क्यू की वैल्यू पूछो।
मुझे लगता है सर ये प्रीवियस क्वेश्चन वाला ही हो गया जिसमें आपने के वे निकाला था और बताया था कि एबीसी एपी में होंगे तो ये मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा।
बिल्कुल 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 सर, एग्जैक्टली वैसे ही,
यहां वही बात पूछ रहा है कि ये मैक्सिमम है तो कब है मैक्सिमम,
बिल्कुल एग्जैक्टली वही क्वेश्चन हो गया सर, आप जैसा बोल रहे हो बच्चों, आप जैसा सोच रहे हैं वैसे ही है कि अब ये बोल दिया मैक्सिमम है, तो सर ऐसे नंबर भी तो एज्यूम करने पड़ेंगे कि किन नंबर के बीच में एएमजीएम लगाया जिनका सम करने पर तो सर ये मिले।
जिस बिल्कुल।
और प्रोडक्ट करने पर सर ये मिले।
और ये मिले तो पी स्क्वायर है सर यहाँ पर, और वहाँ टू पी है तो पी पी दो बार ले लो सर।
तो बिल्कुल। तो सर पीपी दो बार ले लिया। तो सर जैसे पीपी अगर मैं दो बार ले लूँगा, बिल्कुल, लेकिन सर अब ये चक्कर पड़ेगा।
एम लूँगा तो टू पी आ जाएगा, जीएम लूँगा तो पी स्क्वायर आ जाएगा। Q Q sir Q Q Q चार बार लेंगे तो सम तो फोर क्यू होगा, लेकिन प्रोडक्ट क्यू की पावर फोर हो जाएगा।
तो क्यू के पार बिल्कुल फोर। तो सर ऐसा क्या करें कि
तो सर फोर क्यू है और तीन बार चाहिए तो इसे तीन बराबर पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा।
हाँ तो sir four Q by three, four Q by three, four Q by three ले लूँ, by three, उनका सम ये आ जाएगा और प्रोडक्ट से सर क्यू क्यूब,
बिल्कुल सर, तीन इक्वल पार्ट यही होंगे, four Q by three, four Q by three, four Q by three, बिल्कुल आ जाएगा। क्यू क्यूब आ जाएगा, कोई कांस्टेंट आए तो चलने दीजिए उसे।
तो ऐसा ले लेता हूं सर मैं four Q by three, four Q by three और फोर क्यू बाई, इन्होंने ले रखा है। अच्छा एक बार बता देते हैं सर हम इसको, four Q by three, four Q by three और फोर क्यू बाई थ्री।
हाँ, four Q by three, four Q by three, four Q by three,
तो सर हमने नंबर ऐसे लिए, इनका सम करने पर फोर क्यू आ गया और प्रोडक्ट करने पर क्यू क्यूब आया, कुछ एक्स्ट्रा भी आया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा सर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
बिल्कुल कांस्टेंट से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
तो सर अब थ्री आर के कितने पार्ट लेने पड़ेंगे?
थ्री आर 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 लेता हूं तो आर क्यूब आएगा, वहां आर की पावर फाइव है, मतलब इसको पांच बराबर पार्ट में डिवाइड करना है।
लेकिन पांच बार
Three R by five, three R by five, three R by five, three R by five, पांच बार ले लें,
by five, three R by, तो इसको मैं पांच बार ले लेता हूँ, थ्री आर बाय फाइव, ये मैंने लिख दिया यहाँ से यहाँ तक डॉट डॉट डॉट, ये पांच बार है बच्चों, है ना, ये यहाँ से यहाँ तक ये फाइव टाइम।
फाइव टाइम्स है। मुझे लगता है सर ये लिखा हुआ है, अब उसी पर आ जाते हैं वापस से।
तो सर एक बात वो मुझे बताइए कि अगर ये जो नंबर है इनके बीच में एम जी एम लगाया तो ये तो तभी पॉसिबल होगा जब सर ये सारे नंबर जो है वो इक्वल होने चाहिए।
अच्छा बिल्कुल सर, मैक्सिमम वैल्यू तभी होकर होगी जब ये इक्वल होना चाहिए,
हाँ चाहिए, तो ये P equal to four Q equal to three R by five होना चाहिए।
three R by five होना चाहिए।
तो सर मेरे हिसाब से यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट होगा और ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है पूरे क्वेश्चन में कि हम स्टार्ट कैसे करें क्वेश्चन को।
ये मैक्सिमम तभी होगा when p equal to four Q by three equal to three R by five.
हाँ Q by equal to
ये क्यों हुआ है, रीजन हमने क्लियर कर दिया है।
और इक्वल टू के,
This will be maximum, this ये होगा।
और के मान लिया सर, तो यहां से P की वैल्यू मेरे हिसाब से आ गई K और Q की वैल्यू थ्री के बाय फोर,
Q की वैल्यू आ गई के बाई फोर और R का वैल्यू फाइव के बाई थ्री। मुझे Q निकालना है तो पी क्यू आर का वैल्यू यहां डाल के K निकाल दूंगा सर और K का वैल्यू आ जाएगा
यहाँ बिल्कुल तो डाल देते हैं सर हम यहाँ पर, यहाँ से P की वैल्यू हमने डाल दी K, तो two K plus four into Q की वैल्यू ये, और, और सर सर जब सबको ऐड करेंगे तो मेरे ख्याल से पाँच और तीन आठ और दो दस के बराबर दस, तो सर के बराबर वन अगर हम यहाँ पर डालेंगे तो सर P की वैल्यू क्या आ गई वन, यहाँ डाल देते हैं सर।
थ्री के बाई फोर, थ्री आर हो गया फाइव आर, दस के बराबर दस के बराबर वन आ गया है सर। पी वन आ गया, Q थ्री बाई फोर आ गया, आर फाइव बाई थ्री आ गया। तो this will be maximum if Q is equals to three by four.
बिल्कुल।
मुझे लगता है बहुत सिंपल हो गया है सर।
और सर एक अच्छा क्वेश्चन है, बच्चों को स्ट्राइक करना चाहिए।
हाँ अच्छा हो गया है, लेकिन ये सबसे सिंपल इसलिए हो गया क्योंकि हमने इससे प्रीवियस क्वेश्चन को कनेक्ट कर दिया।
हाँ बिल्कुल
लेकिन एग्जाम में अगर सिर्फ ये क्वेश्चन आए तो बच्चों को स्ट्राइक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
बिल्कुल सर।
आप ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन।